बहुती भावुक पल है सदन के कितने ही एत्यासिक पल आपकी गरिमामय उपस्थिती से जुड़े हुए है फिर भी अनेक बार आप कहते रहे हैं I have retired from politics but not tired from public life और इसे लिए इस सदन को नेत्रुतों देने कि आपकी जिम्मेदारी भाय ही पूरी हो रही हो लेकिन आपके अनुभवों का लाब भविश में सुदिर के काल तक देश को मिलता रहेगा हम जैसे अनेक सारवजिनिक जीवन के कायर करताओं को भी मिलता रहेगा आदेने सभावति महोदाएं आज हादी के अमर्त महोसों में आज जब देश अपने अगले पचीस वरसों की नई आत्रा शुरू कर रहा है तब देश का नेत्रूत्व भी एक तरह से एक नए यूग के हाथों में हम सब जानते हैं कि इस बारा मैं एक ऐसी पंद्रा आगेस मना रहे हैं जब देश के रास्पती, उपराश्ट्पती, स्पीकर, प्रधान मंत्री सब के सब वो लोग हैं जो आजहाद भारत में प्यादा हुए हैं और सब के सब बहुती साधारन प्रुष्ट भूमी साहते हैं मैं समझता हुँ उसका अपना एक सांकितिक महत्व है साथ में देश के नए यूग का एक पती भी है अधरिये सभावति महत्व है आपको देश के एक ऐसे उप्राश्पती है जिसने अपनी सभी भूविकाओं में हमेशा युवाओं के लिए काम किया है आपने सदन में भी हमेशा युवा सांसदों को आगे बढ़ाया उन्हें प्रोथान दिया आप लगातार युवाओं के समभाद के लिए युनिवर्सिटीज और इंस्टिजूशन्स लगातार जाते रहे हैं नई पीडी के साथ आपका एक निरंतर कनेक्ट बना हुआ है और युवाओं को आपका मारदर्शन भी मिला है और युवाओं भी आपको मिलने के लिए हमेशा उत्सुक रहे हैं इन सभी संस्थानों भी आपकी लोगपुरियता भी बहुत रही है मुझे बताया गया कि वाइस प्रसिलेंट के रूप में आपने सदन के बहार जो भाशन दिये उनमें करीब करीब 25 प्रतीशत युवाओं के बिश्वे रहे हैं ये भी अपने आप में बहुत बड़ी भाशन है आदर्णे सभावति महद है व्यक्तिगत रूप से मेरा ये सवभाग रहा है कि मैंने बड़े निकट से आपको अलग-अलग भूमिकाओं में देखा है बहुत सार ये आपकी भूमिकाओं ऐसी भी रही जिसमें आपके साथ कंदे से कंदा मिलाकर कार करने का भी मुझे सवभाग रहा है पार्टी कारकरता के रूप में आपकी वैचारी पतिवद्दता रही हो एक विधायक के रूप में आपका कामखाज हो साउसत के रूप में सदन में आपकी सक्रियता हो भारती जन्रता पार्टी के दर्श के रूप में आपका सांक्षनिक कौशल्य और लीडर्शिप की बात हो केमिलेटी मंत्री के रूप में आपकी महनत नवाचार का आपका प्रयास और उससे प्राप्त सफलता हैं देश के लिए बहुत उपकारक रही हैं या फिर उप्राश्पती और सदन में सभावती के रुप में आपकी गरिवा और आपकी निश्टा मैंने आपको अलगले जिम्मेदारियों बड़े लगन से काम करते हुए देखा है आपने कभी भी किसी भी काम को बोज नहीं माना आपने हर काम में नए प्राण खुकने का प्रयास किया है आपका जजबा आपकी ये लगन हम लोगों ने निरंतर देखी है मैं सदन के जरिये प्रतेक मानिये सांसद और देश के हर विवा से कहना चाहूँगा कि वो समाज देश और लोगतंतर के बारे में आपसे बहुत कुछ सीख सकते हैं लिसनिंग, लर्निंग, लीडिंग, कनेक्टिंग, कम्मिनिकेटिंग, चेजिंग और रिफ्लेक्टिंग, रीकनेक्टिंग, जैसी किताबे आपके बारे में बहुत कुछ बकाती है आपके यह अनुभाव, हमारे युवाओं को गाइड करेंगे, और लोगतंतर को मजबूत करेंगे अधेर रास्पति महुता है, आपकी किताबों का जिक्र, मैंने इसलिए किया क्योंकि उनके टाइटल में, आपकी वो शब्द प्रतिवहा जलकती हैं, जिसके लिए आप जाने जाते हैं आपके बन लाइनर्स, बीट लाइनर्स होते हैं, और विन लाइनर्स भी होते हैं याने उसके बाद, कुछ और कहने की जरुरत ही नहीं रह जाती है यूर इच वर्थ इज हर्ड, प्रिफर्ड, एंड रिवर्ड, एंड नेवर काउंटर्ड, कैसे कोई अपनी भाषा की ताकत के रुप में, और सहाजता से, इस सामर्थ के लिए, जाना जाए, और उस कॉर्सल्थ से, स्थीतियों को दिशा मोरने का सामर्थ रखे सच मुच मैं आपके इस सामर्थ को मैं बढ़ाई देता हूँ साथियों, हम जो भी कहते हैं, वो महतोपूर्ण तो होता ही है, लेकि जिस तरीके से कहते हैं, उसकी एहमियत जादा होती है। किसी भी सम्वाद की सभलता का पैमाना यही है, कि उसका गहरा इंपेक्ट हो, लोग उसे याद रखें, और जो भी कहें, उसके बारे में लोग सोचने के लिए मजबूर हो। अभीवक्ति की इस कला में, वेंकियाजी की दक्षता, उस बात से हम सदन में भी और सदन के बार, देश के सभी लोग भली भाति पर चीत रहें। आपकी अभीवक्ति का अंदाच, जितना बेबाक है, उतना ही बेजोड भी है। आपकी बातों में गहराई भी होती है, गंभीरता भी होती है, बानी में बीट भी होता है, और बेज भी होता है। बौन्थ भी होता है और विज्डम भी होता है समवात का आपका तरीका ऐसे ही किसी बात के मर्म को छू जाता है और सुनने में मधूर भी लगता है आदर निये सभावति महोदे अपने तक्षीर में शातर राजनीती करते हुए अपना राजनीतिक सफर शुरू किया था तब लोग कहते थे कि जिस विचान धानत से आप जुड़े थे उसका और उस पार्टी का निकट भविश में तो दक्षीर में कोई सामर्त नजर नहीं आता है लेकिन आप एक सामान्य विद्याद्य कारकरता से यात्रा शुरू करके और दक्षीर भारत से आते हुए उस पार्टी के राष्टी अधिश के शिजपत तक पहुंचे ये आपकी एक अभीरत विचार निश्था, कर्तब निश्था और कर्म के प्रती समर्पन भाव का प्रतीक है अगर हमारे पास बेश के लिए भावनाय हो बात कहने की कला हो भाषाई विविद्यता में आस्ता हो तो भाषा, शेत्र हमारे लिए कभी भी दिवाव नहीं बनती है ये आपने सिद्ध किया आदर्य सभावती महदर आपकी कही एक बात बहुत लोगों को याद होगी मुझे तो विशे सुप से याद है मन हमेशा सुना है आप मात्रु भाषा को लेकर के बहुत ही तच्ची रहे हैं बड़े आगरही रहे हैं लेकिन उस बात तो कहने का आपका अंदाज भी बेरा बुक्षूरत है जब आप कहते हैं कि मात्र भाषा आँखों की रोषनी की तरह होती है मात्र भाषा आँखों की रोषनी की तरह होती है और आप आगे कहते हैं और दूसरी भाषा चश्मे की तरह होती है ऐसी भावना रुदे की गहराई सोही बाहर आती है वेंकाय जी की मौजूदगी में सदन की कारवाई के दौरान हर भारतिय भाषा को विशिष्ट एहमियत दी गई है आपने सदन में सभी भारतिय भाषाओं को आगे भडाने के लिए काम किया सदन में हमारी सभी 22 शुद्यूल लेंग्विज में कोई भी मान्य सदन से बोल सकता है उसका इंतजाम आपने किया आपकी ये प्रतिभाः आपकी ये निष्टा आगे भी सदन के लिए एक गाइड के रुप में हमेशा हमेशा काम करेगी कैसे संसदी और सिष्ट तरीके से भाषा की मर्यादा में कोई भी अपनी बात प्रभाःवी धंग से कह सकता है इसके लिए आप प्रेरा पुंज बने रहेंगे आदनिया सभावदि महदाई आपकी नेत्रुत्व चम्ता आपके अनुशासन ने इस सदन की प्रतिवर्दता और प्रोड़क्टिविटी को नई उंचाई दी है आपके कारकाल के वर्षों में राज सभाय की प्रोड़क्टिविटी सेवेंटी परसेंट बढ़ी है सदन में सदस्यों की उपस्तिती बढ़ी है इस दोरान करीब करीब एक सो सततर बिल पास हुए या उन पर चर्चा हुई जो अपने आप में कृतिमान है आपके मादर्शन में ऐसे कितने ही कानून बने हैं जो आधुनी भारत की संकल्पना को साकार कर रहे हैं आपने कितने ही ऐसे निरने लिये हैं जो अपर हाउस की अपड जरनी के लिए याद किये जाएंगे सचिवाले के काम में और अधिक Efficiency लाने के लिए भी आपने एक समीतिका भी गठन किया इसी तरह राजसभा सचिवाले को सुव्यवस्थित करना Information Technology को बढ़ावा देना Paperless काम के लिए E-Office System को लागू करना आपके ऐसे कितने ही काम है जिनके जरिये उच्च सदन को एक नई उच्चाई मिली है आदर्ण ये सभावति महदाई हमारे यहां सास्त्रों में कहा गया है नसा सभा यत्र नसंति वृद्दा नते येन वदंति धर्मम अर्थाथ जिस सभा में अनुभवी लोग होते हैं वही सभा होती है और अनुभव लोग वही है जो धर्म यानि कर्तवय की सीख देए आपने मार्दर्शन में राज सभा ने इन मानकों को पूरी गुनवत्ता से पूरा किया है आप मान्य सदस्यों को निर्देश भी देते थे और उने अपने अनुभवों का लाब्दी देते थे और अनुशासन को ध्यान में रखते हुए प्यार से डाटते भी थे मुझे भी सवाथ है कि किसी भी सदस्यों आपके किसी भी सदस्यों को कभी अन्य था नहीं लिया ये पूजी तब पैदा होती है जब व्यक्तिगज जीवन में आप उन आदर्शों और मानकों का पालन करते हैं आपने हमेशा इस बात पर बल दिया कि संसद में व्याउधान एक सीमा के बाद सदन की आउमानना के बराबर होता है मैं आपके इन मानकों में लोग तंत्र की परिपरफ़ता को देखता हूँ पहले समझा जाता था कि अगर सदन में चर्चा के दोरान सोरगुल होने लगे तो कारवाई को स्थगित कर दिया जाता है लेकिन आपने समवाद, संपर्क और समनवे के जरिये ना सिर्फ सदन को संचालित किया बलकि उसे प्रोडक्टिविक भी बनाया सदन की कारवाई के दोरान जब सदस्यों के बीश कभी ट्रक्राओ की परिस्तिती प्रदा होती थी तो आप से बार बार सुनने को मिलता था लेड दे गवर्मेंट प्रपोज, लेड दे ऑपोजिशन आपोज, लेड दे हाउस दिस्पोज इस सदन को दूसरे सदन से आए विधायकों पर निश्यत्रुप से सहमती या असहमती का अधिकार है यह सदन उन्हें पास कर सकता है, रिजेक कर सकता है, या एमेंट कर सकता है पर उन्हें रोकने की बादित करने की परिकलपना हमारे लोक्तंत्र में नहीं है आदनिये सभावती महदाई, हमारी तमाम सहमतियों और असहमतियों के बावजूद आज आपको विदाई देने के लिए सदन के सभी सदत से एक साथ उपस्तित है यही हमारे लोगतंत्र की खुबसूरती है यह आप के लिए इस सदन के सम्मान का उधारा है मैं आशा करता हूँ कि आपके कारिय आपके अनुभव आगे सभी सदस्यों को जरूर प्रेना देंगे अपने विशिष्ट तरीके से आपने सदन चलाने के लिए ऐसे मानदन स्थापित किये हैं जो आगे इस पद पर आसिन होने वालों को प्रेलित करते रहेंगे जो लेगसी आपने स्थापित किये है राग सभा उसका अनुसरन करेगी देश के प्रती अपने जवाब देए के अनुसार कार्य करेगी इसी विश्वास के साथ आपको पुरे सदन की तरफ से मेरी तरफ से अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ और आपने देश के लिए जो कुछ भी किया है इस सदन के लिए जो कुछ भी किया है इसके लिए सब के तरफ से रण स्विकार करते हुए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ बहुत बहुत शुट कामना